अंतरिक्ष बहुत विशाल है। यह आकाश मंडलों, तारों और ग्रहों से भरा हुआ है। लेकिन अगर हम आपको बताएं कि हमारा ब्रह्मांडीय पड़ोस थोड़ा खाली हो सकता है, एक रेगिस्तान की कल्पना करो, रेत का नहीं बल्कि सितारों का। यह एक दिलचस्प संभावना है जिससे खगोलविद वर्तमान में जूझ रहे हैं। क्या हमारी आकाशगंगा एक ब्रह्मांडीय शून्य में रहती है? सदियों से हमने ब्रह्मांड में देखा है और इसकी समृद्धि पर अचंभा किया है। हमने धारणाओं को चुनौती देता है और इसके भीतर हमारे स्थान के बारे में गंभीर प्रश्न उठाता है। हमारे साथ जुड़ें क्योंकि हम इस आकर्षक संभावना का पता लगाते हैं, विज्ञान, बहस और एक ब्रह्मांडीय रेगिस्तान में रहने के निहितार्थों में उतरते हैं। ब्रह्मांडीय शून्य को समझने के लिए स्विस चीज के एक टुकड़े की कल्पना करें। पनीर ब्रह्मांड के पदार्थ का प्रतिनिधित्व करता है जो आकाश गंगाओं और समूहों में एक साथ चिपका हुआ है। छेद तब ब्रह्मांडीय शून्य है, अंतरिक्ष के विशाल क्षेत्र जिनमें बहुत कम आकाशगंगाएं हैं। ये शून्य केवल खाली स्थान नहीं है, वे ब्रह्मांड की बड़े पैमाने पर संरचना के अभिन्न अंग हैं। ब्रह्मांडीय शून्य अपार हैं, जो अक्सर सैकड़ों लाखों आकाशगंगाएं कहा जाता है। ये आकाशगंगाएं शुरुआती ब्रह्मांड और उन प्रक्रियाओं के बारे में बहुमूल्य सुराग प्रदान करती हैं जिनके कारण हमारी जैसी आकाशगंगाएं बनी। ब्रह्मांड के विकास और उसके भीतर पदार्थ के वितरण को समझने के लिए इन ब्रह्मांडीय शून्यों का अध्ययन करना महत्वपूर्ण है। 2013 में खगोलविदों ने एक विशेष रूप से पेचीदा शून्य की पहचान की, जिसका नाम इसके खोजकर्ताओं कीनन, बार्गर और काउई के नाम पर KBC Void रखा गया। माना जाता है कि यह शून्य पहले खोजे गए किसी भी शून्य से बहुत बड़ा है, गोलाकार है और हमारी Milky Way आकाश गंगा पर केंद्रित है।
केबीसी शून्य का अनुमान लगभग दो अरब प्रकाश वर्ष है। इसका मतलब है कि हर दिशा में हम देखते हैं अरबों प्रकाश वर्षों तक अपेक्षा से काफी कम आकाशगंगाएं हैं। इस खोज को वैज्ञानिक समुदाय में उत्साह और संशय दोनों के साथ मिलाया गया था। यदि पुष्टि हो जाती है तो केबीसी शून्य ब्रह्मांड की सबसे बड़ी जात संरचना होगी और हम इसके ठीक बीच में रह रहे होंगे। इस खोज के ब्रह्मांड के विस्तार, dark energy की प्रकृति और चीजों की ब्रह्मांडीय योजना में हमारे स्थान के बारे में हमारी समझ के लिए महत्वपूर्ण निहितार्थ हैं। चौथा भाग, ब्रह्मांडीय विस्तार और शून्य का प्रभाव। ब्रह्मांड का विस्तार हो रहा है। इसका मतलब है कि आकाश गंगाएं एक दूसरे से दूर जा रही हैं और उनके बीच का स्थान खिंच रहा है। हालांकि विस्तार की दर एक समान नहीं है। आकाशगंगाओं और समूहों जैसे पदार्थ की उपस्थिति गुरुत्वाकर्षण के कारण स्थानीय रूप से विस्तार को धीमा कर सकती है। ब्रह्मांडीय शून्य पदार्थ के अपने कम घनत्व के साथ विपरीत प्रभाव डालते हैं। ऐसा माना जाता है कि ब्रह्मांड के विस्तार की औसत दर से भी तेजी से उनका विस्तार होता है। ऐसा इसलिए है क्योंकि उन्हें वापस पकड़े हुए कम गुरुत्वाकर्षण है। अगर हम वास्तव में केबीसी शून्य में रहते हैं तो यह ब्रह्मांड के बारे में कुछ हैरान करने वाले अवलोकनों की व्याख्या कर सकता है। उदाहरण के लिए, हम स्थानीय रूप से जो विस्तार दर देखते हैं वह शुरुआती ब्रह्मांड के मापन के आधार पर हमारी अपेक्षा से थोड़ी तेज लगती है। इस विसंगति को समझाया जा सकता है यदि अंतरिक्ष का हमारा स्थानीय क्षेत्र शून्य के प्रभाव के कारण थोड़ा तेजी से विस्तार कर रहा है। पांचवां भाग, असंतुष्ट स्वर, बहस का एक ब्रह्मांड। यह विचार कि हम एक विशाल ब्रह्मांडीय शून्य में रहते हैं, आलोचकों के बिना नहीं है। कुछ खगोलविदों का तर्क है कि केबीसी शून्य के लिए सबूत अभी तक निर्णायक नहीं है। वे आकाशगंगाओं, विशेष रूप से उन लोगों की दूरी को सटीक रूप से मापने में कठिनाई की ओर इशारा करते हैं जो बहुत दूर हैं और इस प्रकार फीकी हैं। दूरी मापन में ये अनिश्चितताएं संभावित रूप से ब्रह्मांड की बड़े पैमाने पर संरचना के बारे में हमारी धारणा को कमजोर कर सकती हैं। आलोचकों का तर्क है कि जो एक शून्य प्रतीत होता है वह वास्तव में औसत से थोड़ी कम आकाशगंगाओं वाला क्षेत्र हो सकता है, न कि एक वास्तविक शून्य। इसके अलावा कुछ खगोलविद ब्रह्मांड के विस्तार दर में देखी गई विसंगतियों के लिए वैकल्पिक स्पष्टीकरण प्रस्तावित करते हैं। इन स्पष्टीकरणों में गुरुत्वाकर्षण की हमारी समझ या dark energy की प्रकृति में संशोधन शामिल हैं। केबीसी शून्य पर बहस वैज्ञानिक जांच की गतिशील प्रकृति पर प्रकाश डालती है, जहां नए विचारों को लगातार प्रस्तावित, परीक्षण और परिष्कृत किया जा रहा है।